नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल आर्वी एसी वी तैचसेम में इस वीडियो के माध्यमस्यम राश्टी या राज्य प्रतिवा खोज परिक्षा से सम्मंदित महत्पुन परशनों के बारे में चर्चा प्रारंब करने वाले हैं और इस अंदर् इस वीडियो में हम NTSC STAC एक्जाम 2019-2020 में जितने भी महत्पुन क्यूशन बाइलोजी से सम्मंदित हैं उनके बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे इस वीडियो में हम RBC Best बाइलोजी क्लास 10 के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करने वाले हैं इसी त्रेंसे हम कक्षा 9, कक्षा 11 और कक्षा 12 के भी बाइलोजी से सम्मंदित महत्पुन बाइलोजी के वीडियो लाने वाले हैं आते आप इस चेनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें तो प्राणब करते हैं आज का यह हैं वीडियो, सबसे पहले हम बात करते हैं संतुलित भोजन की संतुलित भोजन वैं है जिसमें सभी आवशक, पोशक तत्त, कार्बोहर्डेट, प्रोटीन, वसा, खनीजलवन, विटामिन तथा जल उपस्तित हो तो इसे हम कहते हैं संतुलित भोजन, जीवन के संचारन हेत, कार्बोहर्डेट, प्रोटीन, वसा, खनीजलवन, विटामिन तथा जल उपस्तित मात्रा में आवशक होते हैं तो यहाँ पर संतुलित भोजन से मतलब है, ऐसा भोजन जो हमारे शरीर की सभी आवशकताओं को पूरी करता हो और हमें जीवित रखने के लिए आवशक हो, संतुलित भोजन की स्रणी में रखा जाएगा अब बात करेंगे हम संतुलित भोजन की उपयोगिता के बारे में अच्छे स्वास्ते के लिए संतुलित आहार लेने की जरूरत होती है संतुलित आहार शरीर को मजबूत बनाता है संतुलित आहार रोगों से लड़ने के लिए रोग परतिरोधक शमता को बढ़ाता है संतुलित आहार दिमाग को तीज तथा स्वस्त बनाता है तो जो पहला लाब है हमें संतुलित भोजन करने से अच्छे स्वास्ते के लिए दूसरा जो लाब हो कौन सा माड लिए? शरीर को मजबूत बनाने के लिए तीसरा जो महत्पूण उपयोगिता है वो कौन सी? रोग प्रतीरोधक शम्टा बढ़ाने के लिए और चोथी जो उपयोगिता है वो है दिमाग को तेज और स्वस्थ बनाये रखने के लिए तो संतुलित भोजन हमारे स्रीर में अच्छी स्वास्ते के लिए मजबूती के लिए शरीर में रोगों से लड़ने के लिए और दिमाग को तेज और स्वस्त बनाये रखने के लिए अनिवारे होता है तो इस तरह से संतुलित भोजन हमारे सरीर को काफी मजबूत बनाने का कारिये करेगा और इस संतुलित भोजन में कौन-कौन से बधारत उपस्तित होनी चीए कार्बोहर्डेड, ब्रोटीन, वसा, विटामीन, खनीसलवन और जल ये प्रयाप्त मात्रा में उपस्तित होना आवशक है अब इसी के वेप्रित जो इस्तती है जिसे हम कौपोशन कहते हैं उसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं किसी भी पोशक की भोजन में कमी से भोजन ऐसंतुलित हो जाता है लंबे समय तक जब पोशन में किसी एक या अधिक पोशक तत्तो की कमी हो तो उसे कोपोशन कहते हैं कोपोशन का परभाव शारिर्ख एवं मानसिक दोनों प्रकार की दुरबलताओ अथार्थ कमजोरी की रूप में प्रकट होता है तो अगर कार्वोहर्डेड, प्रोटीन, वसा, जल, विटामीन और खरीज लवन के अगर कभी हो जाती है और ये कमी लंबे समय तक बनी रहती है तो उसे लीर में कोपोशन की स्ततियोत्पन हो जाती है अगली बात करेंगे हम सबसे पहला जो विटामीन है वो है विटामीन ए जिसे हम रेटिनोल के नाम से भी जानते हैं स्वस्थ आखों के लिए विटामीन ए महत्मुन विंदू है कौन सी है स्वस्थ आखों के लिए विटामीन ए अतेदिक आवशक होता है विटामिन एकी कमी से रोड़ उपसीन का निर्मान नहीं हो पाता है और विटामिन एकी कमी से होने वाला रोग कौन सा है रतोंदी जिसे हम night blindness भी कहते हैं जिसे हम इस डायग्राम की द्वारा समझने का परियासे करेंगे तो विटामिन एकी कमी की कारण कौन सा रोग हो जाता है रतोंदी रोग हो जाता है क्यों हो जाता है क्योंकि विटामिन एकी कमी से नेत्रों में जो द्रश्टी वरणक है रोड़ उपसीन वरणक ये नहीं बन पाता है और यी Ronaldo of Sin वर्णक क्या काम करता है, हमें देखने में जैसे प्रकाश में देखने में सायता परदाने करता है तो अब हमारी जो आंके हैं वो कमप्रकाश या अन्दकार में या रात्र में हमें देखने पर देखने के योग्य नहीं बनाएगी ऐसी स्तती में हमें न तो दिन में दिखाई देगा, कम प्रकाश में और नहीं हमें रात को दिखाई देगा, तो विटामीन ए हमारे नेत्रों के लिए भोती आवशक विटामीन माना जाता रहा है, दूसर जो रोग है हमारी सामने, विटामीन ए की कमी से होने वाला रोग है, जिरो प्थैल्मिया, अर्थार्थ शुष्क नेत रोग भी कहते हैं, इस रोग की लक्षन कैसे पैचान करेंगे, आखों की जो जिल्ली का जो सूखा पन है, इसके द्वारा हम इसकी पैचान कर सकते हैं, तो इस नेत चित्र में हम यह दिखाए दे रहा है, इस चित्र में जो बहारी भाग हैं, जिसे हम आखों की जिल्लिया कहते हैं, यहां पर सूखा पन नजराएगा, और इस सूखे पन में हम जब भी आखों में उपर और नीचे करेंगे, यह आखों का खोलेंगे और बंद करेंगे, तो जो रगड़न से महसूस होती है, और यह रगड़न के अगला विटामीन हैं हमारे पास में विटामीन बीवन और इसे थाइमिन के नाम से भी जानते हैं, विटामीन बीवन की कमी से होने वाला रोग है, बेरी बेरी रोग, रोग की लक्षन, रिदे की धड़कन, कम, पेशियां तता तंत्री का एक कमजोर हो ना, तो इसे हम इस की दोरा भी समझ सकते हैं, इस डाइग्राम में जो विटामीन बीवन है, यह किसे समन देते हैं, तंत्री काओं से समन देते हैं, इसलिए इसे बेरी बेरी रोग के नाम से जानते हैं, तो सबसे ज़्यादा जो पुरभाव पड़ता है, वो रिदे पर पड़ेगा, तो आप करेंगे हम विटामीन B2 की रायबो फलेविन अन्य नाम से जाना जाता है यह विटामीन B2 की कमी से होने वाला रोग है, रायबो फलेवी विनो शिस, राइबो फले विनो सिस, रोग के रक्शन मुक की किनारे, एवं होट की तवचा का फटना, इस मृत्ती में कमी तो इस diagram हम देख पा रहे हैं कि यह hot है, यह hot के जो किनारे हैं यह फट जाते हैं, तो इस तरह से हम यह फटेवे जो किनारे हैं वो नजर आएंगे, और साथ में क्या कह रहा है कि स्मृति में क्या जाती है कमी, यानि तथ्यों को याद रखनी की जो शमता है वो धिरी दिरे ल B3 के बारे में, vitaomin B3 की कमी से होने वाला रोग है, पेले क्रा रोग, और रोग की लक्षनों में जीवा तवुचा पर परपड़ियां पढ़ जाती है, अधिकांसते वाइट कलर की जो परपड़ियां वो पढ़ जाती है, लेकिन ये परपड़ियां जब हडती है, तो यहां आपर एक घाव सा जो लाल-लाल रंका जो घाव है वो नजर आता है तो हम इने आसानी से समझ सकते हैं अगर यह ज़्यादा समझ्षा पैदा होती है तो यह कुछ रोग में भी परिवर्थित हो जाता है अता है डॉक्टर से सला लेकर इसका तुरंत इलाज किया जाना चाहिए अब बात करेंगे हम विटामिन C-ascorbic अमले के विटामिन C के कमी से होने वाला रोग है सकर्वी रोग और इसकर्वी रोग में क्या होगा मसूडों में खूनाना और तुचा पर चकते बनना तो यहाँ पर चित्र में भी हम देख पा रहे हैं जो दात हैं उनके मसूडे काफ हीने लग जाते हैं और यहां खूनाना प्राणंब हो जाता है इसी के साथ में तवचा पर लाल लाल रंकी जड़ चकते हैं वो बनने स्टार्ट हो जाते हैं तो ऐसा किसके कारण हो रहा है विटामिन सी की कमी के कारण होता है किसी नाम दे दिया हमने स्करवी रोग इसी तरह से बात करेंगे हम विटामिन डी की विटामिन डी यहां पर कहाएगा विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग रिकेट्स कहलाता है और रिकेट्स रोग की लक्षन क्या है पेरों की हड्डि यहां मुड़ जाती हैं घुटने पास पास आ जाते हैं तो यहां पर हम गुटने अगर आपस में जुड़े रहते हैं तो यह विशेश प्रकार का रोग होता है जिसे हम क्या नाम देते हैं रिकेट्स कहते हैं इसी तरह से अगले जो रोग है मारे पास में क्वासी और कर रोग है और यह रोग सभी एक्जामों में लगबग पूछा जाता रहा और इस बार तो लगबग सभी एक्जामों में इस रोग से सम्मंदित ब्रश्न पूछे गया हैं तो प्रोटीन की कमी से क वासी और कर रोग हो जाता है बच्चे का पेट फूल जाता है उसे भूख कम लगती है तो यह डाइग्राम में दिखाए गया इसमें कि बच्चे का जो पैट है वो काफी आ गया जाता है जो कमर वो बिल्कुल पतली हो जाती है सभाव चिडचड़ा हो जाता है तवचा पीली सुष की काली दबेदार होकर फटने लगती है इसमें इस डाइग्राम में दिखाए गया है कि बच्चे की जो तवचा होती बिल्कुल काली पड़ जाती है और बीच तवचा पर बीच बीच में पीले पीले रंके वाइट यह बहुत ही खतरनाक बिमारी है जाता है इस बिमारी से जितना ज़ीव रहा जाए उतना ही अच्छा है अब बात करेंगे हम अगले रोग के बारे में मेरस्मस रोग डाइग्राम में दिखाये गया है आप समझ सकते हो कि डाइगाम में इस्तती है विवादी बच्च्ती की कमी हो यहाँ पर दो तत्य हैं एक तो प्रोटीन की कमी तो हो रही है साथ में बोजन में उर्जा की कमी भी हो रही है तो यहाँ पर प्रोटीन प्लस उर्जा की कमी के कारण शरीर कैसा हो गया है सूख कर दुरूबल हो जाता है तो डाइग्राम में देख सकते हैं हम कि जो श अब बात करेंगे मेहत्व पुन तत्तों के बारे में तो पहला जो तत्त वैं वह है लोह तत्त वह लोह तत्त रूधिर की हीमोगलोबिन का भाग होता है प्रश्ण उड़ता है कि रूधिर क्या है तो रूधिर हमारे शरीर में तरल पधार्थ तरल सयोजी उत्तक रखा जाता है, यह शरीर में ओटोर सीटों के परिवन का काम करता है, शरीर के विभिन आपसिस्ट पदार्तों को शरीर से बाहर निकारने का काम करता है, उत्तकों को और अंगों को जोड़ने का काम करता है, तो इस तरह से रुदिर हमारे शरीर में भूती महत्पुन कारी करता है और ये कारी किसकी साहिता से करता है हीमोग्लोबीन की साहिता से करता है तो हीमोग्लोबीन को हम सोशन वर्णक अधार्थ सोशन रंजक भी कह देते हैं क्यों कह देते हैं क्यों कह देते हैं क्योंकि ये ओटूर सीटू के परिवहन का कारिय करता है इसकी कमी से रक्त हींता के कारण चहरा पीला पड़ जाता है अब शिरीर कैसा हो गया है रक्त हींता नहीं रक्त की कमी आ जाती है किसकी कमी के कारण लोह तत्त की कमी के कारण तो चहरा केसा पड़ जाएगा पीला पड़ जाएगा लोह तत्त रुद इसे हमें जो हरी सबजियां हैं वो खानी ची चाकता कि लोहे तत्तों की जो कमी हुआ हमारे स्रीर में नार रहे अगला तत्तों है आयोडीन यह भी काफी महत्तु पून तत्तों माना जाता है गले में इस्तित अधार्द गर्दन में इस्तित जो थायरोड गरंती है उसके द्धार्द हर्मोन का शन्लेशन होता है यह निरमान होता है आयोडीन की कमी से थायरोड गरंती की क्रिया मंद पड़ जाती है और गलगंड घेंगा या थायरोड रुग हो जाता है इस रोग का पर्यमुकलँक्न इस्तित एं जो गर्दन है तायरोक्सिन हार्मोन का निर्मान होता है और थायरोक्सिन हार्मोन किसके दवारा सरावित हो रहा है थायरोड गरंती के दवारा और थायरोड गरंती की किरिया मंद पड़ जाती है जिससे थायरोक्सिन हार्मोन सरावित नहीं हो पाता और इसका जो लक्षन है हमें गर्दन की मोटी होना की रूप में दिखाई देता है और इसे हम नाम देते हैं गलगन रोग या घेंगा रोग या थाइरोइड रोग अगला हमारे पास में केलिश्यम तत्व केलिश्यम हड्डियों को मजबूती बनाता है मजबूत बनाता है विटामिन D के साथ हड़ियां दातों को भी मजबूती हड़ियों को तो मजबूती परदान करा है साथ में दातों को भी मजबूती परदान करता है केलिशयम की कमी से हड़ियां कंजोर और भंगूर प्रकरती की हो जाती है इनि थोड़ी सी छोट लगने पर हड़ियां तूड जाती है जादार्थत जो केलिशयम का प्रभाव कमी का वो कहां दिखाई देता है गुठनों पर दिखाई देता है तो गुठनों में दर्ध होना और बेचेनी होना और थोड़ी से ही कारे करते ही हाथ पेरों में दर्ध होना इसके सामाने जो लक्षन वो दिखाई देते है इसी तरह से बात करेंगे हम सोडियम तत्व के सोडियम तत्व सामाने नमक, मचली, मास, अंडे, दूद आधी में पाये जाता है सोडियम तत्व मास पेशी संकूचन, तंत्री की आवी संचरन, शरीर का विदुतब गटन, संत्रुन बनाने का कारिये करता है तो sodium tattu हमें सामानित नमक में पाये जाता है, मचली के जो मास होता है उसमें मिलेगा, अंडे, दूद जो भी है, उन सब में sodium tattu पाये जाता है, ये मास पेशियों के संकुचन में साहिता करेगा, इसे के साथ में तंत्री के आवेशों के जो सुक्ष्णाओं का अधान परद प्रदान करेगा अब बात करेंगे हम पोटेशयम तत्त्त के पोटेशयम तत्त सभी खाध्य पदार्तों में पाय जाता है पोटेशयम तत्त मास पेशी संकुचन तंत्री की आवेज संचरन सरीर का विदुतब गठन संत्रुलन बनाना और विभीन कोशी की क्रियाओं का संचा इसने में वे यक्रत तत्हा व्रक आदि में पाय जाता है फास्पोरस केल्शयम के साथ मिलकर हडीयां और दातों को मझबूती परदान करता है तो हमारे स्रीक में दो तत्त काफी महत्पुन होगे एक तो केल्शयम और एक फास्पुरस यह हड़ियों से सम्मंदित हड़ियो पूर्वक्चर्चा की इस तरहें की वीडियो हम आगे भी लाते रहेंगे यह हमारा पहला वीडियो था इसके बाद में हम एंसी आर्टी बुक के सीबेसी बुक के और राज आर्बी एसी बुक के जितने भी बाइलोजी सम्मधित क्यूशन जो विभिन परिक्षाओं में पू की त्यारी करना चाते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें में हनमायन साय मीना फिर मिलता हूं एक नए अपडेट के साथ तब तक बने रहे आर्बी सीवी तेचसम के साथ जय हिंद जय वारत